जन जन मां देवत्व जगाओ आ धर्ती ने स्वर्ग बनाओ परम पूजिय पंडित स्री राम शर्मा अचारी जी योग नर्मार योजनानो देश जायर करेओ के मारा प्रतेक मनुश्य ने देवता अने धर्ती ने स्वर्ग बनावी आज नी विशम परिस्थितियों मां आ संकल पूरो करवा माटे आओ गिनानी अखंड जोती अवर्त धाराओ थी वैती करिये इश्वर उपासना से जोड़ी स्टेश्ट भावनाए उपासना प्रती दिन करनी चाहिए जिसने सूरत चांद बनाए, फूल फल और पौथी उगाए कई वर्ण कई जाती के प्राणी बनाए उसके समीब बैठेंगे नहीं तो विश्व की अथार्थता का पता कैसे जलेगा शुद्ध फृदे से किर्तन भजन प्रवचन में भाग लेना प्रभू की इस्थुति है उससे अपने देह, मन और बुद्धी के वे सूक्ष में संसान जागरित होते हैं जो मनिश्य को सफल, सदगोनी और दूरदर्शी बनाते हैं उपासना का जीवन के विकास से अद्वीतिय संबंद है किन्तु केवल प्राथना ही प्रभू का इस्तवन नहीं है हम कर्म से भी भगवान की उपासना करते हैं भगवान कोई मनुश्य नहीं है, वो तो सर्वव्यापक एवं सर्वशक्तिमान क्रियाशील सत्ता है इसलिए उपासना का अभाव रहने पर भी उसके निमित्त कर्म करने वाला मनुश्य बहुत शिग्र आत्मग्यान प्राप्त कर लिता है लकडी काटना, सड़क के पत्थर फोड़ना, मकान की सफाई सजावट और खलिहान में अन्न निकालना आदी भी भगवान की हिस्तुती है यदि हम ये सारे कार्य कर्म इस आशे से करें कि इससे विश्वात्मा का कल्यान होगा कर्तव्य भावना से किये गए कर्म परोपकारों से भगवान जितना प्रसन्न होता है उतना केर्टन और भजन से नहीं स्वार्थ के लिए नहीं, आत्मसंतोश के लिए किये गए कर्म से बढ़कर इश्वर की भक्ती और उपासना पधती और कोई दूसरी नहीं हो सकते अखंड जोती, मार्च 1989, प्रिष्ट एक